Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, आप सभी को गुड मॉर्निंग और सभी लोग जल्दी से एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए और इसका लिंक किसी भी एक ग्रुप में जहां कहीं भी आप हैं, चाहे वह फेसबुक ग्रुप हो, व्हाट्सएप ग्रुप हो या फिर Telegram ग्रुप हो, वहां पर फटाफट शेयर कर दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आज इस सेशन में हम लोग बिहार पुलिस का जो एग्जाम 1, 7 और 15 अक्टूबर 2023 को लिया जाएगा फ्रेंड्स, उसके लिए विगत वर्षों में यानी कि विगत 13 साल में जितने भी हिंदी व्याकरण के प्रश्न बिहार पुलिस के एग्जाम में पूछे गए हैं, उन सभी प्रश्नों को 2010 से लेकर के 2023 तक के जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को आज हम लोग एक ही वीडियो में डिस्कस करेंगे। बड़ा ही इंपॉर्टेंट यह सेशन है। सभी लोगों से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए ताकि सेशन हम लोग स्टार्ट करें। फटाफट सभी लोग जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज इस सेशन में हम लोग बिहार पुलिस के लिए वर्ष 2010 से लेकर के वर्ष 2023 तक में यानी कि विगत 13 वर्षों में बिहार पुलिस में जितने भी हिंदी व्याकरण के प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को हम आज एक ही वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तकरीबन हम लोग 100 महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, हिंदी का मैंने एक अलग वीडियो बना करके बता दिया था कि प्रश्न जो है कहाँ से हिंदी में पूछे जाते हैं, और आज आपको व्याकरण का प्रश्न करवा दूंगा, सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा। सभी लोग जल्दी से एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए। देखिए पहला प्रश्न पढ़ेंगे आज के सेशन का कि रात्रि का पर्याय नहीं है। इसमें से रात्रि का पर्याय कौन सा नहीं है यह आपसे पूछा जा रहा है। सभी लोगों को आंसर कमेंट करना है मेरे प्यारे भाई बहन, सबको आंसर कमेंट करना है। और आप कोशिश करेंगे 5 से 7 सेकंड के बीच में आंसर कमेंट कर देने के लिए, ताकि जल्दी से हम लोग इस सेशन को कवर कर लें। देखिए रात्रि का मतलब रात होता है, रात का अर्थ निशा भी होता है, रजनी भी होता है, यामिनी भी होता है, सजनी नहीं होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न करेंगे। और देखिए इस वीडियो को बनाने में 4 से 5 घंटा का मैंने अपना महत्वपूर्ण समय दिया हुआ है। फ्रेंड्स प्लीज़ सेशन को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए इसमें विपर्यार्थक शब्द बताना है अनुराग का। अनुराग का विपर्यार्थक शब्द क्या होगा, जल्दी से कमेंट कर दीजिए आंसर। सभी लोग कमेंट करेंगे। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विराग होता है, अनुराग का उल्टा शब्द। चलिए, और मात्र आज भर का समय है, जिनका 1 तारीख को पेपर है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिएगा, ठीक है। और संयम रख करके एग्ज़ाम दीजिएगा, बिल्कुल हड़बड़ाना नहीं है आपको। जो आता है उसको पहले बनाइएगा और तेज़ी में प्रश्नों को सॉल्व करने का प्रयास करिएगा। क्योंकि मैथ और रीजनिंग मतलब दोनों मिला करके 10 प्रश्न होंगे, तो बाकी तो आपको जो आता होगा पहले उनको बनाते चलिएगा, ठीक है ना। चलिए सही विकल्प इसमें से चुनना है। सर्वज्ञ का अर्थ क्या होता है? सर्वज्ञ का अर्थ क्या होता है? देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, जो सब कुछ जानता हो, यानी कि जिसे सब विषय में जानकारी हो। Clear, option A right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट Question है हिंदी वाला जो मैंने वीडियो आपको कराया हुआ था, अगर आपने नहीं देखा है तो उसको एक बार ज़रूर आप देख लीजिएगा। ठीक है, हिंदी में कहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, गद्य और पद्य दोनों में आपका क्लियर हो जाएगा। करंट अफेयर्स का तीन वीडियो मैंने कराया हुआ है, तीनों को देख लीजिएगा। 2010 से लेकर के 2023 तक में बिहार पुलिस में जितने भी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी के प्रश्न पूछे गए थे उनको अलग-अलग वीडियो में कराया हुआ है मैंने आपको कवर, उसको जरूर देख करके जाइएगा। निम्नलिखित वाक्यांशों में से कौन सा वाक्य, कौन सा वाक्यांश पार्थिव शब्द के लिए उपयुक्त है? पार्थिव शब्द के लिए इसमें से कौन सा वाक्यांश जो है उपयुक्त है? चलिए बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा। जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करिए। राइट आंसर इसका हो जाएगा जिसका संबंध पृथ्वी से हो। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैं बिल्कुल समय नहीं लूँगा, पाँच से सात सेकंड आपको समय दूंगा, उतने देर में आपको आंसर कमेंट करना है। निम्नलिखित में से प्रेम शब्द का पर्यायवाची नहीं है। प्रेम का इसमें से कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है, बताइए राइट आंसर। तो देखिए प्रणय होता है, अनुराग होगा, प्रीति होगा, घृणा नहीं होता है। घृणा जो है ये प्रेम का उल्टा शब्द हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा कि साहित्य का, यहाँ पर देखिए साहित्यिक जो है यह इस तरह से लिखा गया है, ये अशुद्ध लिखा गया है, आपका शुद्ध पूछा गया है, कौन सा शुद्ध होगा इसमें से। चलिए बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा। तो देखिए इसमें से राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखेंगे ऑप्शन ए जो है इस तरह से साहित्यिक लिखा जाता है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है हमारा कि जो कम बोलता है उसके लिए उपयुक्त शब्द आपको बताना है। जो कम बोलता है, जो कम बोलता है उसके लिए उपयुक्त शब्द जो होगा ये आपका मितभाषी होगा, मितभाषी होगा। जो अधिक बोलता है उसको वाचाल कहा जाता है, जो अधिक बोलता है उसको वाचाल कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट Question कर लेंगे कि दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करना है, यानी कि आपको रावण का पर्यायवाची शब्द बताना है। जल्दी जल्दी आंसर कमेंट करिए, सभी लोग इसका आंसर कमेंट करेंगे, रावण का पर्यायवाची शब्द। तो यहाँ पर देखिए दशानन हो जाएगा, यानी कि दस सिर है जिसके, दस आनन है जिसके, अर्थात वह रावण है। अच्छा, चतुरानन का मतलब होता है भगवान ब्रह्मा, पीताम्बर का विष्णु और पंचानन का भगवान शिव। क्लियर। चलिए उसके बाद देखिएगा कि किसी बात को अत्यधिक बढ़ा चढ़ा करके कहना, किसी बात को अत्यधिक बढ़ा करके कहना वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या है इसमें से। किसी बात को अत्यधिक बढ़ा करके कहना शब्द का सही अर्थ क्या है, तो इसका अर्थ होता है अतिशयोक्ति। अतिशयोक्ति ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question करेंगे फ्रेंड्स, प्लीज़ एक बार सभी लोग सेशन को लाइक कर दीजिए। मैं सभी लोगों से अनुरोध कर रहा हूं, प्लीज़ सेशन को लाइक ज़रूर करिएगा और इसको शेयर भी कर दीजिएगा मेरे भाई बहन, प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए निम्नलिखित शब्द में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है इसमें से, यानी कि क्रिया की विशेषता जो बता रहा है वह क्रिया विशेषण कहलाता है। चलिए बताइए इसमें से कौन सा क्रिया विशेषण होगा।
तो यहाँ पर देखेंगे राम धीरे धीरे बोलता है या राम धीरे धीरे चलता है, तो चलना क्रिया है और राम किस प्रकार से चल रहा है, तो राम धीरे धीरे चल रहा है, यानी कि यह क्रिया की विशेषता बता रहा है, इसीलिए ऑप्शन सी जो होगा यह क्रिया विशेषण है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न हमारा कि चाचा संज्ञा से विशेषण शब्द क्या होगा? चाचा संज्ञा का विशेषण शब्द क्या होगा? चलिए बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका। तो चाचा से आपका चचेरा हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कर्मवाच्य का चयन करिए। अब यहाँ पर देखिए कर्मवाच्य ये हिंदी में पूछा जा रहा है, आपने अंग्रेजी में पैसिव पढ़ा होगा, एक्टिव से पैसिव, तो उसी प्रकार से ये पैसिव है आपको बताना है, यानी कि कर्मवाच्य का चयन करना है। बताइए राइट आंसर इसमें से क्या होगा। सभी सेंटेंस को पढ़िए, सभी वाक्य को पढ़िए और राइट आंसर बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स, ईश्वर द्वारा हमारी रक्षा की जाती है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, यह कर्मवाच्य है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में अनेकार्थक शब्द क्या है? अनेकार्थक शब्द यानी कि एक से ज़्यादा अर्थ वाला शब्द इसमें से क्या है? चलिए बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा। तो यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स निशा हो जाएगा, निशा का मतलब एक रात होता है, रात्रि होता है, और दूसरा हल्दी होता है, हल्दी भी निशा का अर्थ होता है। चलिए उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द इसमें से कौन सा है? इसमें से शुद्ध जो है ये कौन सा लिखा गया है? तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर दुरावस्था जो है ये शुद्ध लिखा गया है। निरीक्षण में ये इस तरह से निरीक्षण होता है, तदुपरांत में तदुपरांत होता है, इस तरह से तदुपरांत होता है, और अनिष्ट का इस तरह से अनिष्ट होता है। अगला प्रश्न करेंगे कि राम खेल रहा है, वाक्य में जो है यहाँ पर कौन सी क्रिया है? ये पूछा है राम खेल रहा है, इस वाक्य में क्रिया जो है कौन सी क्रिया है? चलिए बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। राम खेल रहा है, इसमें कौन सी क्रिया है? सकर्मक है, द्विकर्मक है, अकर्मक है या फिर प्रेरणार्थक क्रिया है? तो यहाँ पर देखिए राम खेल रहा है, यह जो है अकर्मक क्रिया है, अकर्मक क्रिया है। जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है वह सकर्मक क्रिया कहलाता है, जिसमें कर्म की प्रधानता होती है। जैसे कि राम क्रिकेट खेल रहा है, ठीक है, तो राम खेल क्या रहा है, तो क्रिया का फल कर्म पर पड़ रहा है, क्रिकेट खेल रहा है, ठीक है ना। क्रिकेट अगर रहता तब ये सकर्मक क्रिया होता, लेकिन राम खेल रहा है यह क्या है, एक अकर्मक क्रिया है। चलिए राम पत्र लिखता है, ये किस प्रकार का क्रिया है जरा बताइए। तो राम पत्र लिखता है यह सकर्मक क्रिया है या फिर अकर्मक क्रिया है? एक बार सभी लोग इसका आंसर कमेंट करिए तो फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। देखिए राम पत्र लिखता है यह सकर्मक क्रिया है। देखिए इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या होगा? इत्यादि का सही संधि विच्छेद आपसे पूछा जा रहा है, चलिए बताइए। देखिए इत्यादि का सही संधि विच्छेद जो होगा यह आपका इति प्लस आदि होगा, इति प्लस आदि, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा, इति प्लस यादि। और यह यन संधि का उदाहरण है, यह यन संधि का उदाहरण है, ध्यान रखिएगा, यह यन संधि का उदाहरण है, ठीक है ना, यह यन संधि का उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि भागीरथ प्रयास मुहावरे का उचित चयन करिए। भागीरथ प्रयास जो है इस मुहावरे का उचित चयन यानी कि उचित अर्थ आपको बताना है। बताइए, भागीरथ प्रयास यानी कि इसका मतलब होता है असाधारण प्रयास करना, ठीक है ना, असाधारण प्रयास करना भागीरथ प्रयास का यह उचित होगा। चलिए, इस गन्ने में मिठास नहीं है, इस गन्ने में मिठास नहीं है, इस वाक्य में भाववाचक संज्ञा कौन सा है? बताइए, इसमें से भाववाचक संज्ञा कौन सा है? इस गन्ने में मिठास नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे फ्रेंड्स, मिठास जो है ना, मिठास यह भाववाचक संज्ञा है। मिठास, बुढ़ापा, बुढ़ापा भी भाववाचक ही संज्ञा है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न करेंगे कि महोत्सव का अर्थ क्या है। महोत्सव का सबसे पहले तो देखिए संधि विच्छेद होता है महाजोड़ उत्सव, महाजोड़ उत्सव यानी कि महान है जो उत्सव, ठीक है ना, महोत्सव महान है जो उत्सव, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, आप कौन सा सर्वनाम है, आप कौन सा सर्वनाम है बताइए। तो यहाँ पर देखिएगा, मैं अपना काम स्वयं करता हूँ, स्वयं करता हूँ यानी कि इसमें निजवाचक सर्वनाम है, या फिर मैं अपना काम आप करता हूँ, स्वयं और आप जो हैं यह निजवाचक सर्वनाम है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, निजवाचक सर्वनाम, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कि कंठ से निकलने वाली ध्वनि कौन सी है। तो मैंने आपको बताया था कि क वर्ग का उच्चारण स्थान, च वर्ग का उच्चारण स्थान, प वर्ग का उच्चारण स्थान, ट वर्ग का उच्चारण स्थान, त वर्ग का उच्चारण स्थान, ये सब मैंने आपको बताया था। क वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ से होता है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। च वर्ग का पूछेगा तो च वर्ग का तालु से होता है, तालव्य, ठीक है ना। ट वर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धा से होता है, त वर्ग का उच्चारण स्थान दंत से होता है यानी कि दांत से, और प वर्ग का उच्चारण स्थान ओठ से होता है यानी कि ओष्ठ से होता है। ये सब ध्यान रखिएगा, चूंकि आगे इस पर प्रश्न आपको और भी मिलेगा। चलिए अगला प्रश्न करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन समूहवाचक संज्ञा नहीं है, नहीं पूछा गया है, बताइए कौन सा इसमें से समूहवाचक संज्ञा नहीं है। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स, वर्ग बिल्कुल समूहवाचक है, कक्षा की बात की जा रही है, सेना भी है, सभा भी है, झरना नहीं है। झरना जो है यह किस प्रकार का है? तो झरना व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। चलिए अगला प्रश्न करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तोपची में कौन सा प्रत्यय है? तोपची में कौन सा प्रत्यय है? अच्छा, उपसर्ग जो है यह पहले लगता है और प्रत्यय बाद में लगता है। तो तोपची में जो है ची प्रत्यय है, ची प्रत्यय है।
सव्यसाची किसका पर्यायवाची शब्द है? सव्यसाची, सव्यसाची का मतलब होता है जो दाहिने और बाएं दोनों हाथों से समान रूप से कार्य करता हो, और सव्यसाची अर्जुन को कहा जाता है। अर्जुन राइट आंसर हो जाएगा। युद्ध में स्थिर रहने वाला युधिष्ठिर कहलाता है, ठीक है ना। सबसे ज्येष्ठ पांडव युधिष्ठिर ही थे। चलिए नेक्स्ट Question करेंगे कि आह्वान का विपर्यार्थक शब्द। आह्वान का मतलब होता है बुलाना, ठीक है ना। जब भी कोई भी यज्ञ वगैरह होता है तो आह्वान किया जाता है और फिर अंत में उसका विसर्जन होता है, तो आह्वान का विपर्यार्थक विसर्जन होगा। चलिए ईश्वर की, ईश्वर को आह्वान करते हैं और फिर बाद में जब यज्ञ या कोई भी जो आपका पूजा पाठ संपन्न होता है तो विसर्जन होता है, आपने पढ़ा होगा, तो आह्वान का विसर्जन होगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question है, शैशव शब्द कौन सा संज्ञा पद है? शैशव कौन सा संज्ञा पद है? चलिए बताइएगा। शैशव जो है यह भाववाचक है, ठीक है ना, भाववाचक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question है, अधिकरण कारक के चिन्ह कौन सा है? अधिकरण कारक के चिन्ह, चलिए बताइए अधिकरण कारक के चिन्ह कौन सा है? तो मैं, पै और पर जो होता है ये अधिकरण कारक है। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए, ये सब मैंने आपको बता दिया था पहले ही जब मैं सेट करा रहा था, ठीक है ना। तो इतना बेसिक आपको पता होना चाहिए, अधिकरण में पर, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है कि पढ़ना किस प्रकार की क्रिया है। अच्छा, आप कुछ भी पढ़नेंगे, जब आप पढ़ेंगे तो कुछ ना कुछ तो आप पढ़ेंगे, चाहे वो अखबार पढ़ेंगे, चाहे आप किताब पढ़ेंगे, चाहे आप पत्र पढ़ेंगे, कुछ भी आप पढ़िएगा। पढ़ना है यानी कि जब कुछ पढ़ रहे हैं तो जैसे मैंने बताया था कि जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है वह सकर्मक क्रिया कहलाता है, तो ये सकर्मक क्रिया है। नेक्स्ट Question है कि पयोधि शब्द निम्न में से किसका पर्यायवाची है। अच्छा, एक बार यहाँ पर देख लीजिएगा, पढ़ना तो मैंने आपको बता दिया कि सकर्मक क्रिया है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि हंसना क्या है, हंसना क्या है, हंसना और रोना, हंसना और रोना ये क्या है, तो हंसना और रोना ये अकर्मक क्रिया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए, पयोधि शब्द निम्न में से किसका पर्यायवाची शब्द है? पयोधि, पयोधि का मतलब होता है समुद्र, समुद्र, समुद्र का पयोधि होता है। उसके बाद बात करें तो और भी होता है, जलधि होता है, जलधि भी होता है। चलिए, वारी मतलब क्या होता है? वारी का मतलब जल होता है। चलिए नेक्स्ट Question करेंगे कि संस्कृत के जो शब्द मूल रूप से हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं उन्हें कहते हैं। अच्छा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए उत्पत्ति के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। उत्पत्ति के आधार पर मैं यहाँ लिख देता हूँ भाई, देखिए उत्पत्ति के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। कौन कौन से? तो तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज, ठीक है ना। अच्छा, बनावट के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? बनावट के आधार पर तीन भेद होते हैं। कौन कौन से? तो रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। याद है आपको ना, पढ़ा है आपने बचपन में। तो यहाँ पर देखिए संस्कृत के जो शब्द मूल रूप से हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं वो तद्भव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? तद्भव कहलाते हैं।
अगला प्रश्न कि वृद्धि का विलोम क्या होगा? जल्दी जल्दी भाई आंसर कमेंट करिए, वृद्धि का विलोम क्या होगा? तो वृद्धि का मतलब, मतलब आगे बढ़ना या कुछ भी विकास होना, तो इसका क्षय होता है, ठीक है ना। चलो उसके बाद देखिएगा कि त का उच्चारण स्थान होता है, तो अभी मैंने आपको बताया था कि क का उच्चारण स्थान जो होता है ये क्या होता है, कंठ होता है। च का तालु होता है, ट का मूर्धा होता है, त का दंत होता है, ठीक है ना, और प का ओष्ठ होता है। नेक्स्ट Question करेंगे कि हिंदी भाषा में व्यंजनों की कुल संख्या। अच्छा ये प्रश्न आप बताइएगा, टोटल स्वर कितने हैं और व्यंजन कितने हैं, दोनों लिख करके मुझे कमेंट कर दीजिएगा। एक प्रश्न यह आपके लिए है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न करेंगे कि भरपेट में कौन सा समास है? भरपेट में कौन सा समास है? चलिए भरपेट में, अब यहाँ पर देखिए पेट जो है ना, पेट, पेट क्या है, मूल शब्द है। पेट क्या है, तो यहाँ पर देखिएगा पेट जो है इसमें मूल शब्द है। चलिए तो यह आपका अव्ययीभाव समास है। आ जन्म, आ इसमें देखिए आ जो है अव्यय है, जन्म मूल शब्द है, तो यह अव्ययी भाव समास है। क्लियर। प्रतिदिन, प्रतिमास, आजीवन, ये सब अव्यय अव्ययी भाव समास हैं। कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो ये तो आप पता है कि आपको कवि का कवित्री होता है, लेकिन कवित्री इसमें से सही कौन सा लिखा गया है ये आप बताइए। चलिए कवित्री सही इसमें से लिखा गया है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखेंगे तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न करेंगे कि परिधि शब्द का समानार्थी शब्द, परिधि का आपने वृत्त का परिधि पढ़ा है, आयत की परिधि पढ़ा है, तो परिधि और परिमाप एक ही शब्द होते हैं। आयत का अगर परिमाप पूछा जाएगा तो two into L plus B होता है, आयत की अगर परिधि पूछा जाएगा तो भी two into L plus B होता है। तो यानी कि परिधि और परिमाप ये समानार्थी शब्द हैं। नेक्स्ट Question है कि अतिथि के लिए चाय लाओ, ठीक है ना, इस वाक्य में अतिथि के लिए में कौन सा कारक है बताइए। तो कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान का के लिए को लिए पढ़ा है ना, तो यहाँ पर देखिए के लिए है, यानी कि संप्रदान कारक है इसमें। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट Question कर लेंगे कि पवर्ग यानी कि प फ ब भ का जो है उच्चारण स्थान पूछा गया है, तो ये बताइए ओष्ठ राइट आंसर हो जाएगा प का। नेक्स्ट Question है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इसमें से पुल्लिंग शब्द है, पुल्लिंग शब्द है बताइए। अच्छा एडुटेरिया का बिहार पुलिस का 10 सेट मैंने आपको कराया हुआ था। देखिए उस 10 सेट में जितने भी दसों सेट में हिंदी के जो प्रश्न दिए गए ना था वो सारे के सारे प्रश्न प्रीवियस ईयर के ही पूरा हिंदी का Question डाला हुआ है। तो अगर एक बार आप चाहते हैं कि गद्य और पद्य दोनों पढ़ना तो एक बार सेट को 1 से 10 तक में हिंदी का देख लीजिएगा। हिंदी का 10 प्रश्न होगा, मैक्सिमम 2 से 3 मिनट एक वीडियो में लगेगा। आधे घंटे के अंदर आप इन दसों वीडियो को देख लीजिएगा। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इसमें से पुल्लिंग है, तो यहाँ पर देखेंगे बुढ़ापा जो है ये पुल्लिंग शब्द है, बुढ़ापा पुल्लिंग शब्द है, भाववाचक संज्ञा है, ध्यान रखेंगे आप। अगला प्रश्न करेंगे कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द शुद्ध है इसमें से।
मैथिली इस तरह से लिखा जाता है, मैथिली इस तरह से लिखा जाता है, तो ये तो गलत हो गया। अनाधिकार इस तरह से लिखा जाता है, अनाधिकार, अनाधिकार, तो ये भी आपका गलत हो गया। स्मरण सही है। वाहिनी इस तरह से लिखा जाता है, वाहिनी, ठीक है ना। चलिए ऑप्शन सी राइट आंसर होगा इसका। उसके बाद देखिए अनल का समानार्थी शब्द क्या होगा? अनल का समानार्थी शब्द क्या होगा? अनल, पावक, दवानल, ये सब आग के पर्यायवाची शब्द हैं, ठीक है ना। चलो उसके बाद देखिएगा प्रत्यक्ष का विलोम क्या होगा? प्रत्यक्ष का विलोम जो होता है ये क्या होगा? तो प्रत्यक्ष का परोक्ष होगा, प्रत्यक्ष का परोक्ष राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि पर्वत का पर्यायवाची शब्द पूछा गया है। पर्वत का पहाड़, गिरी, ठीक है ना, गिरी भी होता है, अचल भी होता है, भूमिधर भी होता है, भूमिधर, शैल भी होता है, धराधर भी होता है, ठीक है ना, ये सारे पहाड़ के पर्यायवाची शब्द हैं। तो यहाँ पर देखिए शैल दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट Question है सार्थक शब्द का विलोम क्या होगा? सार्थक का विलोम बहुत ही सिंपल है, सार्थक का विलोम निरर्थक होता है। क्या होता है भाई? निरर्थक होता है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न करेंगे। नेक्स्ट Question है चौराहा किस तरह का समासिक शब्द है? चौराहा, देखिए इसमें अंक आ रहा है, चौराहा, त्रिभुज, ठीक है ना, ये सब क्या होते हैं? यह द्विगु समास होते हैं, यह द्विगु समास होते हैं। चलिए ज्येष्ठ का विलोम शब्द आपसे पूछा जा रहा है। ज्येष्ठ का विलोम शब्द क्या हो? ज्येष्ठ मतलब बड़ा होता है और उसका उल्टा कनिष्ठ होता है, यानी कि छोटा। क्लियर। चलो उसके बाद देखिएगा कि अतुल का समानार्थी शब्द, अतुल का समानार्थी शब्द, तो अतुल मतलब द्वितीय, अद्वितीय होता है, अतुल अद्वितीय हो जाएगा इसका राइट आंसर। क्लियर। चलो उसके बाद अगला प्रश्न हमारा कि अनुचित ढंग से प्राप्त किया गया लाभ, इसके लिए एक शब्द चुनना है। अनुचित ढंग से प्राप्त किया गया लाभ के लिए एक शब्द क्या होगा? तो फ्रेंड्स यह आपका हो जाएगा अपलाभ। अपलाभ राइट आंसर होगा, अनुचित ढंग से प्राप्त किया गया लाभ। अगला प्रश्न है कि सभी जातिवाचक संज्ञा का समूह आपको बताना है। इसमें सारे के सारे जातिवाचक ही होना चाहिए। यहाँ देखिए बुढ़ापा बना लीजिएगा तो ये भाववाचक हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर भी बुढ़ापा है। क्लियर। तो यहाँ पर देखिएगा लड़का, नागरिक और कार, ये जो है यहाँ पर आपका जातिवाचक, यहाँ दिल्ली आ गया, व्यक्तिवाचक हो जाएगा ये। नेक्स्ट Question, इनमें संज्ञा शब्द कौन सा है? इसमें से संज्ञा शब्द जो है ये कौन सा है? तो ये आपका इसमें से संज्ञा बताइए, ये माधुर्य हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट Question है कि वह अवस्था जब सचमुच में युद्ध हुआ नहीं होता परंतु युद्ध का माहौल हमेशा बना रहता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको गृह युद्ध कहा जाता है, नहीं, उसको शीत युद्ध कहा जाता है, उसको शीत युद्ध कहा जाता है, ठीक है ना, कोल्ड वार जिसको हम लोग बोलते हैं अंग्रेजी में। चलो उसके बाद देखिएगा कि कपीस और सचिंद्र शब्दों का सही संधि विच्छेद इसमें से बताना है, कपीस का और सचिंद्र का। तो देखिए कपीस का क्या होगा, कपी प्लस इस होता है, इस तरह से कपी जोड़ इस होगा। और सचिंद्र का किस तरह से होगा, ये तालाब वैसा है, सचिंद्र का सची प्लस इंद्र होगा। तो कहाँ पर दिया गया है देखिए, तो, तो यहाँ पर देखिए कपि प्लस इंद्र और Sachi plus Indra, option C right answer हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question कर लेंगे। अगला प्रश्न कि उपसर्गों के बारे में सत्य नहीं है। सत्य नहीं, शब्द के प्रारंभ में उपसर्ग जुड़ते हैं, शब्द के अंत में नहीं। शब्द के अंत में तो प्रत्यय लगता है, तो यही जो है सत्य नहीं है। अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, बिल्कुल नया शब्द निर्मित होता है, बिल्कुल ये सही दिया गया तीनों, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। यह घर मेरा है और वह तुम्हारा, रेखांकित यहाँ पर किया गया है, शब्द क्या है? यह घर है, यह घर मेरा है, वह घर तुम्हारा है। बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर इसका क्या होगा बताइए? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यह संज्ञा होगा, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि शांति से बैठ करके अपना कार्य कीजिए, यहाँ पर रेखांकित किया गया है, वही पूछा गया रेखांकित शब्द किस क्रिया विशेषण का प्रकार है। ये तो पता है क्रिया विशेषण है, लेकिन इसका प्रकार क्या है? तो यह रीतिवाचक है। क्यों? क्योंकि इसमें क्रिया की विशेषता बताई जा रही है कि किस प्रकार से आपको काम करना है, यानी कि क्रिया विशेषण की भी विशेषता, शांति से बैठ करके। चलिए बहुव्रीहि समास में देखिए, बहुव्रीहि समास में ना पहला पद प्रधान होता है ना बाद वाला पद, दूसरा पद, इसमें तीसरा पद प्रधान होता है, ठीक है। बहुव्रीहि समास में विशेष अर्थ प्रकट करता है। वर्णों का सार्थक समूह क्या कहलाता है? वर्णों का सार्थक समूह जो है यह शब्द कहलाता है, और शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है, वर्णों का सार्थक समूह शब्द कहलाता है। चलिए अंग है, अंग क्या है एक? यह एक क्या है? यह एक अयोगवाह है, यह एक अयोगवाह है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट Question, यह लड़की बहुत सुंदर है, वाक्य में लड़की शब्द क्या है? लड़की शब्द क्या है बताइए? लड़की जो है इसमें सब पद है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए आ बैल, यह एक लोको-, लोकोक्ति है, इसको पूर्ण करना है, यह अपूर्ण दिया है यानी कि पूरा फुल नहीं है, इसको पूरा करना है आपको। आ बैल क्या होता है? आ बैल खेत जोत, नहीं ये लोकोक्ति तो हमने सुना ही नहीं है। आ बैल चारा खा, ये भी नहीं है। आ बैल गाड़ी चला, नहीं। आ बैल मुझे मार, आ बैल मुझे मार यानी कि विपत्ति को निमंत्रण दे करके बुलाना, जानबूझ करके मुसीबत मोल लेना, ठीक है ना। तो आ बैल मुझे मार। नेक्स्ट Question है कि गुरु शब्द का स्त्रीलिंग रूप बनाने वाला प्रत्यय, तो गुरु का सबसे पहले जानिए स्त्रीलिंग गुरुवाइन होता है। क्या होता है गुरु का? गुरु का स्त्रीलिंग जो होता है ये गुरुवाइन होता है, ठीक है ना। तो गुरु का यानी कि आइन प्रत्यय लगा हुआ है तो ये गुरुवाइन बना है। अगला प्रश्न है कि सज्जन का विपर्यार्थिक शब्द, सज्जन का विपर्यार्थिक उल्टा शब्द क्या होगा? तो सज्जन का दुर्जन होगा, दुर्जन राइट आंसर हो जाएगा। एक बार सभी लोग फ्रेंड्स प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास इसको शेयर जरूर कर दीजिए। देखिए इसमें से भारतेंदु का सही संधि विच्छेद क्या है? भारतेंदु का, तो भारतेंदु का होता है भारत प्लस इंदु, भारत प्लस इंदु, ये वाला ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, भारत प्लस इंदु।
नीलकंठ शब्द क्या है? तो नीलकंठ यानी कि नीला है कंठ जिसका, यानी कि भगवान शिव। इसमें एक विशेष अर्थ प्रकट हो रहा है ना, तो इसीलिए ये क्या है? योगरूढ़ है। योगरूढ़ मैंने बताया था कि बनावट के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। तो यहाँ पर देखिए विशेष अर्थ प्रकट कर रहा है योगरूढ़। पीताम्बर, पीला है जिसका अंबर, यानी कि भगवान विष्णु की बात की जा रही है, तो पीताम्बर भी योगरूढ़ ही होगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question करेंगे कि पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा, इसके लिए उपयुक्त शब्द चुनिए। पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा, पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा यह दंपत्ति कहलाता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question करेंगे कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। इतना बढ़िया तरीके से मैंने आपको सकर्मक और अकर्मक बताया था। देखिए गेहूं पिस रहा है, ठीक है, गेहूं पिस रहा है, यही अकर्मक है। मैं बालक को जगवाता हूँ, किसको जगवाना है? बालक को, ये सकर्मक है। मदन गोपाल को हंसा रहा है, हंसा रहा है किसको? गोपाल को। वह पत्र लिखता है, क्या लिख रहा है? पत्र लिख रहा है। तो ये सारे जो है सकर्मक क्रिया है, क्योंकि इसमें कर्म का फल कहाँ पर, इसमें जो है क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है? कर्म पर पड़ रहा है, इसलिए सकर्मक है। ऑप्शन ए अकर्मक हो जाएगा। चलिए, घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध, इसका मतलब होता है घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं, घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question है, पैर फैला करके सोना मुहावरे का अर्थ। पैर फैला करके सोना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका मतलब होता है निश्चिंत होकर के सोना, इसका मतलब होता है निश्चिंत होकर के सोना। चलो उसके बाद देखिएगा कि आजन्म शब्द का समास बताइए। मैंने बताया था ना आजन्म, ठीक है ना, प्रतिदिन, प्रतिमास, आजीवन, ये सारे अव्ययीभाव समास हैं, ये अव्ययीभाव समास है आजन्म में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए इसमें आ अवयव है और जन्म मूल शब्द है, इसीलिए यह अव्ययी भाव समास है। नेक्स्ट Question है, राशि का सही अर्थ बताइए। राशि का मतलब क्या होता है? तो राशि का मतलब यहाँ पर ढेर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट Question है, कृतघ्न शब्द का अर्थ बताइए। कृतघ्न का मतलब बताना है, कृतघ्न का मतलब आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर देखिए आसान फरोस होता है कृतघ्न का मतलब। चलिए, गंगा हिमालय से निकलती है, यहाँ देखिए हिमालय से निकलती है, वाक्यांश में जो है रेखांकित शब्द कौन सा कारक है? तो गंगा हिमालय से निकलती है, यानी कि इसमें अलगाव हो रहा है, तो अलगाव जब भी होगा तो ये कौन सा होगा? अपादान कारक होगा। जैसे पेड़ से पत्ती गिरता है, तो देखिए पत्ती का पेड़ से अलगाव हो रहा है, तो इसीलिए यह भी अपादान कारक होगा। नेक्स्ट Question करेंगे कि उज्ज्वल, यहाँ पर देखिए उत प्लस ज्वल का संधि विच्छेद, मतलब उत प्लस ज्वल की संधि से शब्द कौन सा बनेगा? तो ये तो आपको पता है उज्ज्वल बनेगा, लेकिन उज्ज्वल सही इसमें से कौन सा लिखा गया है ये थोड़ा सा कठिन है। तो उज्ज्वल इसमें से सही जो लिखा गया है ऑप्शन डी उज्ज्वल इस तरह से लिखा जाता है, इसको आप ध्यान भी रखिएगा। नेक्स्ट Question है, निम्नलिखित में से मोक्ष का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? देखिए मोक्ष का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? मोक्ष मतलब होता है मुक्ति, छुटकारा, ठीक है ना, छुटकारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए तथापि शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तथापि का, तथापि का संधि विच्छेद क्या होगा? तो फ्रेंड्स आपको पता है तथा जोड़ अपि होता है, तथा जोड़ अपि इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह से तथा और अपि ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न करेंगे कि नवग्रह शब्द का समास भेद बताइए। तो नवग्रह, त्रिभुज, ये सब मैंने आपको बताया था कि यह कौन सा है, तो यह द्विगु है, ठीक है ना। यह क्या है? तो द्विगु समास है, याद रखिएगा। चलिए तो यहाँ पर द्विगु समास हो जाएगा। अगला प्रश्न करेंगे कि उसने पत्र लिखा, रेखांकित शब्द का सर्वनाम भेद बताइए। उसने पत्र लिखा यानी कि उसने कौन सा सर्वनाम है, उसने में कौन सा सर्वनाम है। चलिए सभी लोग आंसर कमेंट करिएगा और फ्रेंड्स प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिए। अपने अपने एग्जाम सेंटर पर समय से आप पहले पहुंच जाइएगा, ठीक है ना। ओ एम आर सीट किस प्रकार से रंगना है इसको ध्यानपूर्वक आप लोग रंगिएगा, सोच समझ करके, हड़बड़ा करके नहीं रंगिएगा। रंगने के समय कोई भी आपको अगर दिक्कत होती है, समझ में नहीं आता है, तो आप वहाँ पर जो वीक्षक होंगे, जो गार्डिंग में होंगे परीक्षा के, उनको बुलाइएगा और उनसे समझ करके रंगिएगा, ठीक है ना। हड़बड़ा करके मत रंगिएगा, ध्यानपूर्वक रंगिएगा। और वो जो आपका क्या बोलते हैं, आपको लिखना है दो जगह, अंग्रेजी में और हिंदी में दोनों में लिखना है, तो वो दोनों लिखिएगा, ठीक है ना। चलिए, तो उसने में जो है इसमें पुरुषवाचक जो है सर्वनाम है, पुरुषवाचक सर्वनाम है। चलिए व्याकुल का संधि विच्छेद क्या होगा? व्याकुल का तो बी प्लस आकुल होता है, यह यण संधि का उदाहरण है, यह भी आप याद रखिएगा। वी जोड़ आकुल होगा, यह यण संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कार्य को करने का संकल्प करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? किसी कार्य को करने का संकल्प करना। चलिए जल्दी से आंसर बता दीजिए, सभी लोग आंसर कमेंट करिएगा, सबको आंसर कमेंट करना है मेरे प्यारे भाई बहन। और एग्जाम में डर को निकाल करके एग्जाम में बैठिएगा, समझिए कि आपने जो तैयारी की है उस पर भरोसा रखिएगा, ठीक है, भरोसा रख करके एग्जाम देना है। राइट आंसर होगा आपका दृढ़ निश्चय करना, किसी कार्य को करने का संकल्प करना। उसके बाद देखिए जो बहुत कुछ जानता हो, जो बहुत कुछ जानता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो ये बहुश्रुत होता है, बहुश्रुत होता है, ध्यान रखिएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि जिसको प्राप्त करना कठिन हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है, जिसको प्राप्त करना कठिन हो उसको क्या कहेंगे। चलिए सेशन को सभी लोग लाइक कर दीजिए और इसको शेयर कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो यह दुर्लभ होता है। फ्रेंड्स इतना ही प्रश्न था, मैंने आपको सब कुछ कवर करा।